हेलो गाइस, सो अब हम एक नया टॉपिक चालू करने वाले हैं, वो है Dimension Reduction. ठीक है, अब ये जो टॉपिक है वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग टॉपिक है और इसको हम आज केवल मैं ओवरव्यू देने वाला हूँ कि इसमें क्या होता है, क्यों यूज़ करते हैं। तो जब मैं किसी डेटा सेट की बात करूँ, ठीक है, एक्स्ट्रापोलेटरी डेटा एनालिसिस में, तो जब हम कोई डेटा एनालिसिस करते हैं, किसी डेट किसी डेटा को हम विजुलाइज करने की कोशिश करते हैं, तो आप अगर देखोगे कि अगर एज अ ह्यूमन हम किसी डेटा को विजुलाइज कर सकते हैं कितने डायमेंशंस में, टू डी। मैं डेटा को टू डायमेंशंस में विजुलाइज कर सकता हूँ। ये मैंने एक्स एक्सिस ली, वाई एक्सिस ली, है ना, और यहाँ पर मैंने डेटा को लिया, कुछ विजुलाइज कर दिया। ठीक है, थ्री डी में विजुलाइज कर सकता हूँ, थ्री डी में विजुलाइज कर सकता हूँ कि मैंने चलो एक एक्स एक्सिस बना ली, एक वाई एक्सिस बना ली और एक मैंने जेड एक्सिस बना ली और इसमें मैंने डेटा को विजुलाइज करने की कोशिश करी। ठीक है, यहाँ तक बात समझ में आती है। लेकिन इफ इफ मैं कहूँ कि मेरे पास जो डेटा सेट है उसकी डायमेंशन टेन है, ठीक है, एन डायमेंशन डेटा है। अब अगर एन डायमेंशन डेटा है तो क्या हम उसको विजुलाइज कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे। तो एन डायमेंशन डेटा को हम क्या करने वाले हैं, कुछ मैथमेटिक्स लगा के, कुछ टेक्निक्स लगा के उसकी डायमेंशंस को रिड्यूस करने वाले हैं। तो आ, मैं कहूँ कि अगर मेरे पास कोई डेटा है, ठीक है, कोई डेटा है, उसकी डायमेंशन क्या है, टेन, टेन डायमेंशन का मेरे पे डेटा है, तो मैं इस पे कुछ टेक्निक्स लगा के, इस डेटा सेट पर कुछ टेक्निक्स लगा के क्या करने वाला हूं, मैं इसको टू डी में चेंज करने वाला हूं या थ्री डी में चेंज करने वाला हूं। वो हम सीखेंगे Dimension Reduction के अंदर। इसका यूज हमें समझ में आ गया क्योंकि हम विजुलाइज नहीं कर सकते, इसलिए हम ये करने वाले हैं। ठीक है, तो इसके अंदर अपन कौन-कौन सी टेक्निक्स पढ़ने वाले हैं, इसके अंदर पढ़ेंगे हम pca यानी कि principal component analysis and T S N E. तो ये हम पढ़ेंगे, काफ़ी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ है। तो इसको हम आगे पढ़ेंगे आने वाली वीडियोस में। ये मैंने आपको समझा दिया कि इसकी ज़रूरत क्यों पड़ती है। ठीक है, तो काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक होने वाला है, तो आप बने रहिए। तो ये हम पूरी डिटेल में समझने वाले हैं, इसके बिहाइंड का मैथमेटिक्स क्यों करते हैं, कैसे किया जाता है, सब कुछ। सो थैंक्स, इस वीडियो में इतना ही।